तावर तो रेलिया भीर से भरे रोट शो और जनसम्हाओं के भाशण के बाद आखिरकार करनाटक में वोटिंग का दिन आही गया आज करनाटक की 224 विधानसभा सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे सुबा साथ बजे से वोटिंग शुरू होगी और शाम करीब 6 बजे तक होगी इस बार चुनाव मैदान में कुल 2615 उमीदवार हैं जिन में 2420 पुरुष और 184 महिलाएं हैं जहां तक वोटरों की बात है तो करनाटक में 5 करोण 31,33,054 मत दाता हैं जिन में 2 करोण 67,68,03 पुरुष और 2 करोण 64,74 महिला मत दाता शामिल हैं चुनाव अधिकारियों के अनुसार चुनाव में किसी भी समस्या से निपटने के लिए राजे भर में सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किये गए हैं और पड़ोसी राजियों से भी फोर्ज बुला कर तैनात की गई है प्रिटिकल पोलिंग स्टेशन, माइक्रो अब्जरवर, वेब कास्टिंग और सीसी टीवी जैसे उपवरणों से लैस होंगे ताकि मतदान केंद्रों पर किसी भी तरह की रुकावट ना आए तो समान नागरिक सहिता की और पूर्वोत्तर की राज असम ने एक और कदम आगे बढ़ा दिया सियम हिमंत विस्व सर्मा ने कहा कि उनकी सरकार कानून के जरीए एक से ज्यादा शादी की प्रथा पर बैम के लिए जरूरी कदम उठाएगी असम में बीजेपी सरकार के दूसरी वर्जगार्ट पर सीम हिमन्ता विसु सर्मा ने बहुविवाह प्रथा को लेकर बड़ा एलान किया है असम सरकार ने एक विशेशा की समीती बनाने का फैसला किया है जो ये पता करेगी कि क्या राज विधान मंडल को बहुविवाह पर रोक लगाने का अधिकार है या नहीं मुख्यमंत्री के मुताबिक समीती भारत के सम्विधान के अनुचेद 25 और मुस्लिम पर्सनल लौ अधिनियम 1937 के प्रावधानों पर गौर करेगी मुख्यमंत्री का कहना है कि समीती कानुनी विशिशग्यों सहित सभी पक्षकारों से इसको लेकर चर्चा करेगी ताकि एक सुविचादित फैसला लिया जा सके हाला कि मुख्यमंत्री ने साफ कहा है कि वो समान नागलिक सहिता के ओर नहीं जा रहे हैं बलकि वो चाहते हैं कि बहुविवाह पर राजी के एक्ट के तहट प्रतिबंध लगे हिमंता विशु सर्मा के मताबिक असमें बाल विवाह के खिलाफ कारवाई के दौरान ये पाया गया कि कई बुज़ूर को पुरुशों ने एक से जादा शादी की उनकी पत्नियां जादा तर समाज के गरीब तबगे की युवा लड़किया थी हिमंता विशु सर्मा ने एलान किया कि उनकी सरकार बहुविवाह पर लगाम के साथ-साथ बाल विवाह के खिलाब भी अभियान को तेज करेगी करनाटक की जनता आज अपनी नई सरकार चुनने के लिए वोटिंग करेगी आपको बताएं आपर उसी वोटिंग करे होगी तो उसी वक्त जो प्रधान मंत्री है वो रारिस्थान में होंगी और यहां की जनता को पचपन सो करोर रूपएक से ज्यादा की सौगात दे रहे ह करनाटक विधान सभा चुनाव में वोटिंग के बीच आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी राजस्थान का दौरा करेंगे और जनता को 5500 करोन रूपए से अधिक की परियोजनाओं की सौगात देंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अपने दौरे के दौरान, सड़क और रेल सहित बुन्यादी धांचे से जुड़ी कई विकास परियोजनाओं का लोकारपन और शिलान न्यास करेंगे पियम मोदी सुभा करीब 11 बजे नाथ द्वारा के श्रिनात मंदिर जाएंगे उनर विकास की आधार शिला भी रखेंगे इसके अलबा पियम मोदी सूपर इस्पेशिलिटी चैरिटिबल ग्लोबल अस्पताल की आधार शिला भी रखेंगे या अस्पताल करीबों और आधिवासी लोगों के लिए आबू रोड में 50 एकड़ जमीन पर बनाया जाए